नमस्कार नमस्कार। हस्तरेखा ज्ञान भाग 4 में सभी भाइयों का स्वागत है। आज हम हस्तरेखा ज्ञान में आयु रेखा, आयु रेखा के विषय में थोड़ी सी बेसिक जानकारी जानने की कोशिश करते हैं। जानकारियाँ अनंत हैं और समय कम होता है, थोड़ी सी हम जानने की कोशिश करते हैं। हर व्यक्ति के हाथों में ये तीन रेखा तो पाई ही जाती है, हृदय रेखा, मस्तिष्क रेखा और ये आयु रेखा। ये हमारा है आयु रेखा। आयु रेखा, आयु रेखा से हम लोग साधारणतः अपने आयु के संबंध में जिज्ञासा को जानते हैं। व्यक्तियों के हाथों में ये रेखा गुरु पर्वत के नीचे से शुरू होकर और पूरे शुक्र पर्वत को घेरते हुए साधारणतः मणिबंध की ओर चली जाती है। मणिबंध, ये मणिबंध कहलाता है। अगर ये रेखा मणिबंध के इस स्थान को छू ले तो इसका अर्थ ये होता है कि ये व्यक्ति की आयु शतायु है, मतलब न-, नब्बे वर्ष की आयु वो पूर्ण करेगा, उससे ज़्यादा करेगा। शतायु सौ वर्ष की भी आयु वो जी सकता है, एक सौ वर्ष की आयु जी सकता है। किसी व्यक्ति के हाथ में ये रेखा इतनी दूर तक आके रह जाती है, इसका अर्थ होता है कि वो सत्तर पचहत्तर। तो इसकी हम गणना अलग-अलग तरीके से करते हैं, अलग-अलग सम। इसके ज्योतिष शास्त्र में कहा गया है, अगर व्यक्ति का आयु यहाँ से यहाँ तक पूर्ण रूपेण से आयु रेखा स्पष्ट हो, क्लियर हो, किसी ढंग का उसमें कट छट नहीं हो, कोई अन्य रेखा उसे काटे नहीं, तो वो आदमी पूर्ण आयु को प्राप्त करेगा। अगर वो कोई रेखा उसे आती है और इसे काट देती है तो ये काटना एक तरह से उस रेखा को क्षति दिखलाती है कि आयु रेखा को उसने काटा है। इसका अर्थ उस व्यक्ति के आयु की अंतिम या मृत्यु से नहीं है। यहाँ पर वो व्यक्ति बीमार पड़ सकता है, कमज़ोर हो सकता है, ऐसा निरूपित करता है। अंतिम रूप से जाने के लिए हमें दोनों हाथों के आयु रेखा का गहराई से अध्ययन करना पड़ता है, तो ही हम ये निष्कर्ष पे पहुँच सकते हैं कि उस आदमी की आयु यहाँ पर ख़त्म हो रही है या नहीं। अगर आयु रेखा स्पष्ट है, क्लियर है, गहरी है, तो वो आदमी निश्चित रूप से सौ वर्ष की आयु पूरा करेगा, नब्बे से ज़्यादा करेगा। अब निर्भर करता है कि अगर ये रेखा यहाँ पे आके पतली पतली छोटी छोटी भागों में बट गई साधारणतः ऐसा देखा जाता है कि महीन महीन रेखाओं में बट जाती है। तो ये इस बात को दिखाता है कि उसके आयु में क्षय हो रहा है, माने कमी आ रही है, माने कमजोरी को दिखलाता है कि वह व्यक्ति उम्र बढ़ने के साथ साथ कमजोरी की ओर बढ़ रहा है, मतलब वो उसका शरीर स्वास्थ्य इत्यादि कमज़ोर पड़ रहा है। तो ये रेखा जितनी भी संख्या में ज़्यादा होगी वो उसकी स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं को दिखलाएगा। अगर एक दो रेखा होती है तो उससे ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है, जितनी ज़्यादा संख्या होगी उतनी ही संख्या में स्वास्थ्य संबंधी समस्याएँ आयु बढ़ने के साथ साथ आएगी। अगर इसमें देखा जाता है कि ये यहाँ से कोई रेखा निकल के ऊपर जा रही थी, ये उसके स्वास्थ्य संबंधी चीज़ों को नहीं बताएगा, घबराने की ज़रूरत नहीं। ये रेखा उसके, इसका फिर अलग फल हो जाता है। अगर इससे रेखा ऊपर की ओर निकलती है तो उसका अलग फल है, उसके विषय में विस्तृत चर्चा करनी होगी। लेकिन अगर कोई रेखा इससे नीचे की ओर निकलती है तो इसका अर्थ है कि वो व्यक्ति कमजोरी की ओर बढ़ रहा है। अगर ये रेखा पतली हो तो वो आदमी, कोई ज़रूरी नहीं कि वो कमज़ोर होगा और इसका मोटा वो मजबूत होगा, वो निर्भर करता है इस पे ये पतला है, इस पे अगर द्वीप बना हुआ है, कई छोटे छोटे द्वीप बने रहते हैं, तो वो चीज़ एक अलग निर्भर करता है। इसका एक अलग से वीडियो बनाना पड़ेगा कि उस पर द्वीप हैं, उस रेखा को किसी रेखा ने काट दिया है, या फिर आयु कितनी होगी। हम नेक्स्ट भाग में इसका चर्चा करेंगे। धन्यवाद।